How to fix Vivo notification sound problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे यदि आप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम फेस कराएं तो कैसे कैसे करके आप जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है ठीक और जो भी सेटिंग है उसको आप फॉलो कर लीजिए। मैं आपको यहाँ पर सॉल्यूशन सेटिंग एक साथ ही शो करके बताने वाला हूँ, क्योंकि सेटिंग ही आपका सॉल्यूशन है, तो आपको वो सब करना होगा जो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा डेफिनेटली। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट जो है वो मिलते रहे। यदि आप दोस्तों ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जो है लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें क्या करना होगा, हमें जाना है सेटिंग पर और एक बार सेटिंग को रीसेट करते हैं। उसके लिए हमें नीचे जाना है, नीचे हमें मिलेगा सिस्टम मैनेजमेंट, उसमें क्लिक करने के बाद आपको नीचे बैकअप एंड रीसेट पर जाना है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल पासवर्ड भर देना है, ठीक है। पासवर्ड भरने के बाद आपको यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, रीसेट पर क्लिक करके सेटिंग को रीसेट कर दीजिए, ठीक है। ये करने के बाद आपको बैक करना है। तो अभी दोस्तों विस्तार से मैं आपको सेटिंग बताते जाऊंगा, ठीक है। सॉल्यूशन हमने कर दिया, सेटिंग को रीसेट कर दिया है। तो सबसे पहले आते हैं आपका स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन, ठीक है। तो उसमें जाइए, स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन पर जाने के बाद दोस्तों आपका सेटिंग यहाँ पर ऑन होना चाहिए, ठीक है। App icon tag, show on lock screen, तो ये सब ऑन कर दीजिए। नोटिफिकेशन मेथड एडिट आइकॉन पे सेट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद नो प्रीव्यूज़, तो उसमें जाके दोस्तों आप बैनर्स को सेलेक्ट कर लें, ठीक है। मैं तो नो प्रीव्यूज़ यूज़ करता हूँ तो मैं इसी को सेट रखूँगा, लेकिन आप यूज़ कीजिए बैनर्स, ठीक है, बैनर्स को यूज़ कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको मैनेज नोटिफिकेशन पर जाना है और यहाँ पे आपको सब बारी बारी से नोटिफिकेशन चेक करते जाना है। जो सेटिंग पे, ठीक है, आई मीन जो एप्लीकेशन पे आपका नोटिफिकेशन ऑफ आपको दिखाई देगा, ठीक है, जो भी एप्लीकेशन पे आपको क्लोज करके इस तरीके से नोटिफिकेशन सेटिंग पे दिखाई देगा क्लोज, तो आपको जाके उसे इनेबल करना होगा, ठीक है। तो सब नोटिफिकेशन को एक बार चेक कर लीजिए।
ठीक है, आपको धीरे से ये सब चेक करते जाना है। कोई भी नोटिफिकेशन क्लोज है तो आप उनको जाके ओपन करें। मान लीजिए आपको स्नैपचैट का नोटिफिकेशन प्रॉब्लम है तो एक बार बंद करके आप इसको जो है ऑन ज़रूर करें। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ये सेट कर देना है। और नोटिफिकेशन सेटिंग दोस्तों यहाँ पर आपको और भी मिल जाएगा, show on lock screen notification, display notification details on lock screen. ठीक है, तो ये सब दोस्तों आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसका साइलेंट नोटिफिकेशन सेटिंग, ठीक है, तो आपको क्या करना है, साइलेंट नोटिफिकेशन सेटिंग पर जाके आपको अलाउ नोटिफिकेशन करना है। इम्पोर्टेंस को जाके यहाँ पर प्रायोरिटी आप सेलेक्ट कर दोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ठीक है, प्रायोरिटी डिस्प्ले, तो प्रायोरिटी डिस्प्ले सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं फॉलो सिस्टम नोटिफिकेशन साउंड। ठीक है, तो अब ये सेटिंग सेट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो उसके बाद दोस्तों बैक कर लीजिए और आपका डीएनडी मोड वगैरह आप चेक कीजिए। ठीक है, डीएनडी सर्विस होने से आपको नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो यह सब आप एक बार चेक कीजिए। ठीक है, मोबाइल आपका रिंगिंग मोड पे होना चाहिए, साथ ही साथ साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाके आपको नोटिफिकेशन साउंड जो है वो यहाँ से सेट करना है। ठीक है, इसको इंक्रीज़ करके यहाँ तक रख दीजिए। उसके बाद नीचे आके आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना है, जो कि ज़ोर से आवाज़ करता हूँ। ठीक है, जाके नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्ट करें, उसके बाद मोबाइल वगैरह को रिस्टार्ट कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो बस ये था एक कंप्लीट नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जाके लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.